देश पेट्रोल और डीजल की कीमत इतनी बढ़ गई हैं कि साल 2020 में इलक्टिक और सेट जी चलने वाले वहानों में सबसे ज्यादा विक्री दर्ज की गई है लेकिन अभी भी देश में कुल गाड़ियों की विक्री के मुकाबले इलक्टिक वाहनों की विक्री काफी कम है लेखने को मिल सकती है पेट्रोल और डीजल कारों के तुला में इलेक्ट्रोनिक और सीएजी कारों वे चलाने में काफी कम खर्टाता है आज हम आपको बताएंगे कि इलेक्ट्रिक और सीएजी कार में आपके लिए बेस्ट कौन सी रहे की साथ ही यह भी बताएंगे कि उनके फाइदे इवं नुक्सान क्या हैं? इसलिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें. C&G कार खरीदने के फाइदे भारत में C&G कारें काफी पॉपुलर हैं और पिछले काफी समय से चल रही हैं. यूनेई और मारूती जैसी कंपरियों की कुल बिकरी में C&G गाड़ियों का काफी ज़्यादा शेर रहता है. C&G गाड़ी खरीदने की फाइदे की बात करें तो इसका सबसे बड़ा फाइदा महेंगे पेट्रोल और डीजल से चुटकारा पाना और इनके मुकाबले कम खर्च आना है. आपको बता दें कि हाल ही में C&G गैस की कीमतों में हिजाफा हुआ था लेकिन फिर भी पेट्रोल और डीजल के मुकाबले C&G काफी सस्ती पड़ती है. तेल की कीमतों में तेजी आने के बाद C&G कारों की डिमांड बढ़ गई. C&G कार को पेट्रोल से भी चलाने का उप्शन मिलता है. अगर बीच रास्ते में आपकी गाड़ी में C&G खत्म हो जाती है तो आप पेट्रोल का इस्तिमाल करके उसे एक फ्यूल स्टेशन तक ले जा सकते हैं. पेट्रोल और डीजल के मुकाबले C&G परेवरेंट के लिए अच्छा रहता है. अगर आप C&G कार खरीद रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि उसमें कोई समस्या नहीं होगी. कार में C&G किट और सिलेंडर लगने के बाद कार का बड़ा इस्ता इस्तिमाल होता है. आम तोर पर C&G किट गार के बूट स्पेस में लगाई जाती है जिससे वहान में कोई भारी समान रखना काफी मुश्किल हो जाता है. C&G गारी कम खरीदने के पीछे एक कारण ये है कि कुछ राजियों को छोड़कर कई राजियों में फ्यूल स्टेशन नहीं है. ऐसे में काफी समस्या होती है क्योंकि C&G स्टेशन नहीं होने के कारण गाड़ी को दूसरे राजियों में ले जाना पड़ता है. इसी के साथ C&G की गाड़ियों का पिकप भी पेट्रोल और डीजल की गाड़ियों के मुकाबले कफी कम रहता है. इलेक्ट्रिक गाड़ियों के कई सारे फाइदे हैं. सबसे बड़ा फाइदा तो ये है कि इलेक्ट्रिक गारे परेवरन के लिहाज में सबसे बढ़िया है. अब तो इलेक्ट्रिक वीकल को सपोर्ट करने के लिए कई राजियों ने इलेक्ट्रिक कार पॉलिसी की गोजना की है ये इलेक्ट्रिक वीकल पॉलिसी लोगों को इलेक्ट्रिक गाड़ी खरीदने के लिए प्रेडित करती है देश में कुछ जगाहों पर इलेक्ट्रिक विकल खरीदने पर रोट टेक्स और आर्टियो शुल्क नहीं लगता है भारत में इलेक्ट्रिक गारों की कीमत काफी ज्यादा है क्योंकि दूसरे विकल इलेक्ट्रोनिक विकल की तुलना में कम कीमत पर मिल जाते है इलेक्रिक वीकल की कीमत ज्यादा होने का मुख्या कारण उनकी बैटरी है देश में ज्यादा इलेक्रिक वीकल चार्जिंग पॉइंट भी नहीं है जो कि एक बहुत बड़ा इशू है हम उमीद करते हैं कि आज आज आप सभी का CNG और इलेक्रिक गाड़ियों को लेकर कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्ते ममरिष्टेदारों के साथ शेयर करना ना भूले और डेलियर डेट्स के लिए बने रहे दा वोकल यूज हिंदी के साथ